तो आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक हेयर पैक की ये एक तरीके का हेयर पैक है इसको लगाने से आपके बालों में रूखापन बालों में अगर डेंडरॉफ है तो वह खतम हो जाएगा बालों की लंबाई अच्छे से बढ़ेगी बालों की ग्रोथ बहुत अच हो जाएगा तो इस पैक को बनाना कैसे है बिना देरी किये मैं बताती हूँ आपको कि आपको दही लेना है अगर आपके बालों में डेंडरॉफ है तो आपको खटा दही लेना है ये चीज़ आप दिहान रखिएगा अगर डेंडरॉफ के लिए आप अपलाई कर रहे हैं ल तो इदर उदर जो पानी टपकते रहता है दही लगाने के बाद वह अच्छा नहीं लगता है तो वैसा नहीं होगा बिल्कुल एकदम पैट की तरह आपके बालों पे सेट हो जाएगा तो दूसरा इंग्रिडियन मैंने इसमें यूज किया है कंडिशनर अगर आप कंडिशनर करना चाहते है तो आप कंडिशनर की जगा पे विट्यमीन E का कैप्सूल या थोड़ा सा गलीसरीन डाल सकते हैं इसमें तीसरा चीज इसमें मैंने डाला है ď नारियल का तेल या जो भी तेल आप अपलाई करते हैं वो डाल सकते हैं जो भी तेल आपको पसंद दो और कंडि तो आप कंडिशनर डाल सकते हैं बिना आटेंशन के मतलब परिशान होने के जरुरत नहीं है नुकसान नहीं करेगा तो यह पैक हमारा मिक्स हो गया है अब आपको क्या करना अपने बालों को अच्छे से सुलजा लेना है अगर आपके बालों में ऑल है तो भी आप इस पैक को लगा सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है ऐसा नहीं है कि आपको बालों को धोके ही लगाना है ओयल के साथ भी आप अपने बालों में लगा सकते हैं तो आपको इसको अपने पूरे बालों में लगा लेना है आप हाथ से चमत से या ब्रश से जैसा भी हाथों से काफी अच् वो काफी shiny हो जाएंगे साथ ही साथ अगर आपके बालों में breakage है यानि कि बाल आपके टूटते हैं तो बालों का टूटना बंद हो जाएगा क्योंकि बाल स्मूध हो जाएंगे soft हो जाएंगे तो बालों का breakage खतम हो जाएगा अगर आपके बालों में बाल आपके दो मुहें हैं तो दो मुहें बाल भी खतम हो जाएंगे साथ ही जैसा कि मैंने बताया अगर आपके बालों में डेंडर्फ है तो डेंडर्फ भी खतम हो जाएगा सिर्फ ध्यान ये रखना है कि आपको खट्टा देही लेना है और अगर आपको बहुत ज़्यादा hair fall हो रहा है तो आपको घबराने की ज़रुरत नहीं है hair fall problem तब देता है जब आपके बाल बहुत ज़्यादा गिर रहे हैं और उनमें नई growth नहीं हो रही है तब वो tension वाली बात होती है और अगर growth अच्छे से हो रही है तो hair fall जैसा कि एक example देती हूँ मैं आपको साल में एक बार पत्यज़ड का सीजन आता है तो सारे पत्य गिर जाते हैं उसी तरह हमारे बाल भी होते हैं तो बाल गिरने से घबराना नहीं है आपको बालो की बहुत अच्छे से care करनी है और नई growth अगर नहीं आती है तो घबराने की जरुरत है तो अगर आपको hair fall अभी हो रहा है तो hair fall इससे रुक जाएगा और नई growth भी बहुत अच्छे से आएगी तो इसको पूरा आपको इसी तरीके से straight way में लगाना है अगर आप चाहते हैं कि आपके बाल सीधे हों क्योंकि इससे बाल सीधे भी होते हैं तो आपको इस तरीके से लगाना है और बालों को as it is छोड़ देना है ऐसी ही बिल्कुल straight way में और अगर आप नहीं चाहते तो आप इसको लगा के बन भी बना सकते हैं कोई दिक्कत नहीं होगी जैसा कि मैंने बताया था कि छनी से हमने इसे चान लिया है तो इसमें पानी वग उसी दिखेंगे ऐसा लगेगा कि बहुत घने हैं आपके बाल और इस पैक को आपको हफते में दो बार या हफते में एक बार जरूर लगाना है कम से कम दो से तीन हफते लगाए अगर आप अच्छा रिजल्ट चाहते हैं तो यह नहीं कि एक बार लगा लिया और उसके बात नहीं है तो इसको लगाने के बाद आपको क्या करना है 5 मिनट तक हलके से मसाझ करनी है अंगलियों से मसाझ करने के बाद आप बन बना लीजिए या आप ऐसे ही छोड़ दी जे और आध Ses ऐगंटे के बाद आप बालों को धो लिज ये और अगर आपने बालों में तेल आप देख सकते हैं मेरे बाल कितने स्मूद और बाउंसी लग रहे हैं काफी सिल्की काफी सॉफ फील हो रहा है तो उमीद है कि आप सब को वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजएगा मिलती हु नेक्